नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे चैनल पर आज हम बात करने चा रहे हैं एक बहुत ही महत्व पून टॉपिक के बारे में जो है Creative Commons Attribution License या Creative Commons Attribution License क्या आपको पता है कि आप YouTube पर कुछ वीडियोस को बिना किसी copyright चिंटा के फिर से उप्योग कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं क्या है यह license इसे कैसे इस्तिमाल करें और क्या फाइदे हैं सबसे पहले आईए समझते हैं कि Creative Commons क्या है Creative Commons एक non-profit संस्था है जो content creators को अपना काम दुनिया के साथ साजहा करने के लिए license प्रदान करती है इसका मतलब है कि किसी भी कलाकार लेखक या वीडियो creator के पास अपने काम को बिना कोई copyright के दर से दूसरों को शेर करने का अधिकार होता है इस license का मुख्योदेश्य है कि लोग अपनी रचनाओं को एक व्यापक audience तक पहुँचा सके और दूसरे लोग उस content को वैद तरीके से इस्तिमाल कर सके Creative Commons में कई प्रकार के license होते हैं परन्तु Attribution license सबसे popular और आसान है Attribution license का मतलब है कि आप उस content को उप्योग कर सकते हैं शेर कर सकते हैं यहां तक कि modify भी कर सकते हैं पशरते आप मूल creator पो सही तरीके से credit दे YouTube पर इस license का उप्योग करके आप किसी भी वीडियो को views allowed category में डाल सकते हैं इसका मतलब है कि कोई और creator आपके वीडियो को अपने चैनल पर उप्योग कर सकता है लेकिन उसे आपको credit देना होगा अब आए जानते हैं कि आप YouTube पर creative comments वीडियो कैसे ढून सकते हैं जब आप YouTube पर कोई वीडियो सर्च करते हैं तो सर्च फिल्टर में जाकर creative comments option को select कर सकते हैं ऐसा करने पर आपको केवल वही वीडियो दिखेंगे जिनमें reuse allowed हैं इसे सर्च करने के बाद आप वीडियो को डाउन्लोड कर सकते हैं एडिट कर सकते हैं और अपने तरीके से इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे कि आपको उस वीडियो के ओरिजिनल creator का नाम और channel का link देना होगा अब जानते हैं इसके फायतें और कुछ महतोपूर बातें जिनका ध्यान रखना सरूरी है फायते creative comments, attribution license से आपको free में content मिलता है जो आपके channel के लिए उगयोगी हो सकता है अगर आप नए creator हैं तो ये license आप के लिए एक पहतरीन मौका है कि आप दूसरे content को इस्तिमाल करके अपने channel को बढ़ा सकते हैं सावधानिया हमेशा सुनिश्चिप करें कि जो content आप इस्तिमाल कर रहे हैं वह वास्तव में creative comments attribution license के अंतर दाता अगर आपने credit नहीं दिया तो original creator copyright ट्रेव कर सकता है और इससे आपका channel प्रभावित हो सकता है आट्रिब्यूशन देने के लिए सबसे पहले original creator का नाम और video link का प्यूट करें अपने video के description में original video by creators ने लिखें और उनके channel या video का link एंट करें उदार original video by excisee creator विडियो link इस तरीके से आपके दर्शक भी समझ पाएंगे ये content आपके द्वारा create नहीं है बलकि किसी और के content का उप्योग करके बनाया गया है उमीद करते हैं दोस्तों कि आपको creative commons attribution license के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी इस license का सही उप्योग करके आप बिना किसी चंता के और कानून का पालंग करते हुए YouTube पर content बना सकते हैं यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो like करें, share करें और channel को subscribe करना नहुले अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए धन्यबात